हलो फ्रेंड्स गूड मॉर्निंग तो सुबाय का टाइम हो गया है और हाँ आज आपको एक बात बतानी है आज हम लोग जा रहे हैं बड़ो सिंक्या चाय पीने सभी लोग जाएंगे क्यों जाएंगे यह और बता दे रहे हैं क्योंकि हमारे घर का जो है ना सिलेंडर बड़ा गया है वो भी सडल ली इस धोके में रहे कि साइद दूसरा वाला भराओ लेकिन नहीं नमबर नहीं लगाता जो भरा हुए था पैदे लग चुका था और डेडी और इस वार याद भूल गई है तो बस वही बात है अब जा रहे हैं पड़ो सिंको फोन कर दिया है पूछ ल हरी पी की को आफिस भी जाना है और कम से कम घर से चाइ पी तो निकलना हीन ही चाहिए हमारी भी बिना चाय के हाथ पर नहीं चलते हैं तो आप से फिर मिलते हैं चाय पीने के बाप वो भी पड़ो सिंगे हैं सुभ़ई सुभई तो गाइस देखिए बस चाय पी करा गए अब अपने सफाय अफ्यान में जुट गए हैं हमने का पहले जाडू लगाते हैं इधरी जो सामाने ये भी सब लगाना है और चार-पाच दिन से कुछ काम जानदा ही निकल रहा है जब से लाइट का हुआ है कहीं ये सामान उधर उधर धूली धूल इतनी जानदा हो रखी है अब तो देखते हैं कितना दिन लगता है सैट होने में धीरे धीरे और फिर इधर सर्दियों वाले कपड़े भी निकलते जा रहा है किनको रखना है उठा उठा के धूलते जा रहे थोड़े थोड़े उसका भी जुगाड करना है कि ये फाइनली एक बार में सब धूल जाए और कूड़ा इतना निकलता जा रहा है कि पता है तीन चार बार कूड़े को हम इसमें भड़ते गए बोरी में अब इधर नहाद होके फिरी हो गए हैं अब बच्चों को लग रही है भूँख तो हमने का चलो तयार हो जाते हैं और बस जाएंगे मार्केट तो बस इदर हम लोग निकल आए हैं और देखिए हम लोग सौर्ट कट जाते हैं जब पैदल होते हैं तो इधर से बस निकलते जा रहा हैं हमने का चलो थोड़ा सा इधर बना लेते हैं लिकिन पता इधर लेडिस बैठी ती देख रही थी तो फिर हमने बंद कर दिया मोबाल फिर हमने नहीं बनाए क्योंकि जब आईए गाइस तो खा जाएए आप लोग गर माल फूए दिख रहे हैं माल फूए भी आकर खा जाएए बताना किसे अच्छे लगते हैं नहीं लगते हैं और बस ब्लॉग का हमारा होता है इधर ही पर एंड